हेलो, स्वागत है आपका फ्री जीके के चैनल पे। मेरा नाम है किरण भाबर। आज के इस वीडियो में हम हड़प्पा सभ्यता से जुड़े हुए 70 इंपॉर्टेंट एमसीक्यूज कवर करेंगे। सारे क्वेश्चन बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है और कई बार एग्जाम में पहले भी रिपीट हो चुके हैं। वीडियो को लास्ट तक ज़रूर देखिएगा। आपको रिवीजन करने के लिए इसका पीडीएफ में मिलेगा। डिस्क्रिप्शन में एक लिंक दिया हुआ है, वहाँ से आप इजीली डाउनलोड कर सकते हैं। इस टॉपिक के क्वेश्चंस करने से पहले हम यह समझेंगे कि सिंधु या हड़प्पा सभ्यता क्या है। अगर हम ये पहले अच्छी तरह से क्लियर कर लेते हैं तो जितने भी क्वेश्चंस हैं वो आप आराम से कर पाओगे। तो चलिए शुरू करते हैं। देखिए, हड़प्पा सभ्यता का जो केंद्र है यह पंजाब एवं पंजाब एवं सिंध में है। मुख्यतः देखा जाए तो जो सिंधु नदी है, इसकी जितनी भी सहायक नदी है इसके आसपास ही यह फैला हुआ था। यहीं से इसका विस्तार पूर्व और दक्षिण की ओर हुआ है। पूर्व और दक्षिण की ओर यहीं से इसका विस्तार हुआ है। इसके अंतर्गत में पंजाब, सिंध, बलूचिस्तान, गुजरात, राजस्थान, हरियाणा और पश्चिमी उत्तर प्रदेश के सीमांत प्रांत भी आते हैं। प्रांत मतलब राज्य वगैरह इसमें आते हैं। इसका जो फैलाव है यह उत्तर में देखा जाए तो मांडा और दक्षिण में दैमाबाद, पश्चिम में आप देखेंगे यहाँ पर पश्चिम में है सूतका गेंडोर और पूर्व में है आलमगीरपुर। यह कुछ इस तरह का शेप बनाता है। यह समूचा क्षेत्र जो है त्रिभुजाकार कहलाता है। इसका क्षेत्रफल लगभग बारह लाख निन्यानवे हजार छः सौ वर्ग किलोमीटर है, जो प्राचीन मिस्र और मेसोपोटामिया से कहीं ज़्यादा बड़ा है। अब हम यहाँ पर मैप के माध्यम से जो बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है उसको कवर कर लेते हैं। अभी मैंने आपको बताया कि जो सिंधु नदी है इसकी कुछ सहायक नदियाँ हैं जैसे झेलम, चेनाब, रावी, सतलज, ये इसी के आसपास फैला हुआ था। देखिए, हम यहाँ पर बात करते हैं पहले हड़प्पा के बारे में। जो हड़प्पा है यह पंजाब में आता है, मांटगोमरी। कहाँ पर? पंजाब के मांटगोमरी में है, जो अभी पाकिस्तान में है और कौन सी नदी पर बसा है? रावी नदी पर। उसके बाद जो इम्पोर्टेंट है मोहनजोदड़ो। मोहनजोदड़ो है जो सिंध में आता है, लरकाना, सिंध के लरकाना में, अभी पाकिस्तान में है और सिंधु यहाँ पर नदी है जिस पर यह बसा हुआ है। ज़्यादातर ये नदी के आसपास ही बसे हुए थे क्योंकि जो जीने का जो मेन स्रोत है वह तो पानी ही है, इसलिए इसी के आसपास ये बसे हुए थे। उसके बाद यहाँ पर देखिएगा आप, यहाँ पर पश्चिम की तरफ में बलूचिस्तान है, ये वहाँ पर बसा हुआ था जो अभी पाकिस्तान में है और कौन सी नदी पर है? नदी आपसे पूछा जाए तो दाशक नदी पर बसा हुआ था। ठीक है, उसके बाद आप यहाँ पर देखेंगे चहुंदड़ो, जो चहुंदड़ो है यह सिंध में आता है। ये जो हिस्सा है ना इसको सिंध कहते हैं, सिंध वाले हिस्से में आता है जो अभी पाकिस्तान में है और कौन सी नदी पर है? सिंधु नदी पर है। उसके बाद आप यहाँ पर देखेंगे रंगपुर। ये रंगपुर कहाँ पर आ रहा है? यह कौन सा मैप है? यह गुजरात वाला हिस्सा है। ठीक है, अहमदाबाद, अहमदाबाद के काठियावाड़ में है जो भारत के अंदर है और मादर नदी पर बसा हुआ है। उसके बाद यहाँ पर आप देखेंगे कोट दीजी। कोट दीजी आपने सुना होगा, यह सिंध में है, पाकिस्तान में अभी आता है और सिंधु नदी पर बसा हुआ है। उसके बाद आप देखेंगे बहुत सारी चीज़ें हैं जैसे रोपड़ हो गया और जो एक और इम्पोर्टेंट है वह है कालीबंगन। कालीबंगन ये कहाँ पर है? राजस्थान के हनुमानगढ़ में है, भारत देश में आता है और कौन सी नदी पर बसा हुआ है? नदी अगर आपसे पूछा जाए तो यह गग्गर नदी पर बसा हुआ है।
उसके बाद आप यहाँ पर देखेंगे एक और है लोथल। लोथल ये आता है अहमदाबाद काठियावाड़ में, जो भारत देश में है और भोगवा नदी पर बसा हुआ है। इस तरह से बहुत सारे हैं, जैसे आलमगीरपुर जो उत्तर प्रदेश मेरठ में है। उसके बाद सुरकोटदा, बनवाली, धोलावीरा। आप देखेंगे आप यहाँ पर धोलावीरा, यहाँ पर है धोलावीरा। ये कहाँ पर है? गुजरात के कच्छ के रण में है, भारत देश में है। और कौन सी नदी पर है? नदी याद रहे आपको, लूनी नदी पर है। नदियाँ कई बार एग्जाम में आ चुकी हैं। उसके बाद आप यहाँ पर देखेंगे राखीगढ़ी। राखीगढ़ी ये कहाँ पर है? हरियाणा में आ रहा है, जो भारत देश में है और घग्गर नदी पर बसा हुआ है। फिर है दैमाबाद, यह आता है महाराष्ट्र में, महाराष्ट्र के अहमदानगर में आता है, भारत देश के में है और परवारा नदी पर बसा हुआ है। और देसलपुर भी है जो गुजरात के कच्छ में आता है। इस तरह से बहुत सारी चीज़ें हैं। I hope आपको मैप के माध्यम से बहुत सारी चीज़ें क्लियर हो गई होंगी कि एक्चुअली बसा हुआ कहाँ पर था। ये जो सिंध सिंधु नदी है, इसकी जो बहुत सारी सहायक नदियाँ हैं, इसी के यह पूर्व और दक्षिण की ओर फैलता चला गया वक्त, वक्त के साथ साथ, और ये यहीं पर ही बसा हुआ था। और उसके बाद इनका क्या हुआ नहीं पता किसी को, ये कैसे विलुप्त हुए। बहुत सारी तरह तरह के मनगढ़ंत यहाँ पर कहानियाँ हैं। किसी का मानना है कि बाढ़ वगैरह आई होगी, किसी का मानना है कि किसी ने आक्रमण कर दिया होगा, आर्यों वगैरह ने आक्रमण किया होगा, या फिर बहुत सारी तरह तरह की यहाँ पर बातें होती हैं। देखते हैं किस तरह के क्वेश्चंस आते हैं एग्जाम में। तो चलिए शुरू करते हैं। हड़प्पा सभ्यता। फर्स्ट क्वेश्चन है, हड़प्पा सभ्यता का सर्वाधिक मान्यता प्राप्त काल कौन सा है? एक प्रोसेस होती है, उसे कहते हैं रेडियो कार्बन सी फोर्टीन। उससे पता चलता है जितनी कम मात्रा होती है कार्बन फोर्टीन की, उतना ही ज़्यादा वह चीज़ पुरानी होती है। पता करते हैं ना कि कौन कितना साल पुराना था, या फिर कैसे पता किया जाता है कि ये चीज़ कितनी ज़्यादा पुरानी है। तो एक प्रोसेस है, ठीक है, सी फोर्टीन एक प्रोसेस है, उसमें जितनी ज़्यादा कार्बन फोर्टीन की कमी होती है उतना ही ज़्यादा यह प्राचीन होता है। तो उस, उस प्रोसेस के माध्यम से पता चला कि जो हड़प्पा सभ्यता है ये एक्चुअली बहुत ज़्यादा पुरानी थी। ईसा पूर्व में चली गई यह चीज़ें, टू थाउजेंड फाइव हंड्रेड ईसा पूर्व, दो हज़ार पाँच सौ ईसा पूर्व से लेकर एक हज़ार सात सौ पचास ईसा पूर्व यह पुरानी थी। ईसा पूर्व में क्या होता है, उल्टा चलता है। देखिए दो हज़ार पाँच सौ के बाद कौन सा सन यहाँ पर आएगा, दो हज़ार छः सौ निन्यानवे, दो हज़ार छः सौ निन्यानवे यहाँ पर सन आएगा। उसके बाद देखेंगे आप two thousand six hundred ninety eight, इस तरह से उल्टा चलता जाता है। उल्टा चलते चलते ये बिल्कुल ज़ीरो में गए। ज़ीरो के बाद वन टू थ्री करते हुए आज हम जी रहे हैं टू थाउजेंड ट्वेंटी टू में, ठीक है। तो ईसा पूर्व कैसे यहाँ पर उल्टा चलता है, और अभी जो हम कवर कर रहे हैं, अभी जो हम जी रहे हैं, ये सब कैसे हैं, ईसा पूर्व में नहीं है, अब हम ईसवी में चल रहे हैं। तो यहाँ पर हम सीरियल वाइज चल रहे हैं, ठीक। नेक्स्ट है, सिंधु घाटी की सभ्यता निम्नलिखित में से किस सभ्यता के समकालीन नहीं थे? ये ग्रीक की सभ्यता के समकालीन नहीं थे, लेकिन चीन की सभ्यता, मेसोपोटामिया की सभ्यता, मिस्र की सभ्यता, इनके यह समकालीन रहे हैं।
नेक्स्ट है, सिंधु घाटी की सभ्यता कहाँ तक विस्तृत थी? मैंने अभी आपको मैप में बताया, जिसका आंसर आप बड़ी ही आसानी से दे सकते हैं। यहाँ पर उड़ीसा लिखा है तो बिल्कुल नहीं होगा, जम्मू कश्मीर भी, दिल्ली लिखा है तो ये भी बिल्कुल नहीं होगा, ठीक है। यहाँ पर भी उड़ीसा लिखा है, बंगाल लिखा है तो ये तो होगा नहीं। आंसर क्या होगा? देखिए, पंजाब, राजस्थान, गुजरात, उत्तर प्रदेश, हरियाणा, सिंध और बलूचिस्तान। नेक्स्ट देखिएगा, सिंधु घाटी की सभ्यता में घोड़े के अवशेष कहाँ से मिले हैं? घोड़े के अवशेष कहाँ से मिले हैं? करेक्ट आंसर होगा इसका ऑप्शन ए वाला, सुरकोटदा से मिले हैं। कहाँ से? सुरकोटदा से मिले। पूछा जाए कि सुरकोटदा कहाँ पर है, ये कहाँ पर है? याद रहे आपको, यह गुजरात के कच्छ में है, भारत देश में आता है और साबरमती एवं भोगवा नदी पर बसा हुआ है। नेक्स्ट है, सिंधु घाटी स्थल कालीबंगन किस प्रदेश में है? मैंने आपको मैप में भी बताया, कालीबंगन कौन से प्रदेश में है, कहाँ पर आता है? यह राजस्थान के हनुमानगढ़ में है। एक और बार मैप में देख लेते हैं। यहाँ पर देखिएगा कालीबंगन ये कहाँ पर आ रहा है? याद रखिएगा ये कहाँ पर आ रहा है, यह राजस्थान के हनुमानगढ़ में आता है। और कौन सी नदी पर बसा है? घग्गर नदी पर बसा है, घग्गर नदी पर बसा है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। निम्नलिखित में से किस पदार्थ का उपयोग Hadappa काल की मोहरों के निर्माण में मुख्य रूप से किया जाता था? यहाँ पर सेलखड़ी का यूज किया जाता था। नेक्स्ट है, हड़प्पा सभ्यता किस युग की थी? देखिए ये लोहे को तो बिल्कुल नहीं जानते थे, ये कांस्य युग थे। ये कैसा युग था? कांस्य युग था। नेक्स्ट है, सिंधु घाटी सभ्यता के लोगों का मुख्य व्यवसाय क्या था? मुख्य व्यवसाय क्या था? व्यापार करना था। पशुपालन, शिकार, कृषि इनका व्यवसाय नहीं था, व्यापार करना इनका व्यवसाय था। नेक्स्ट है, हड़प्पा सभ्यता की कैसे निवासी थे? कैसे निवासी थे? जो हड़प्पा सभ्यता के थे ये शहरी तरह के निवासी रहे हैं, ग्रामीण नहीं थे। देखिए उस समय कितने ज़्यादा एडवांस हो चुके थे। इनका क्या हुआ, ये लोग कहाँ गए, किस तरह से विलुप्त हुए, इनके ऊपर सिर्फ कुछ ना कुछ बातें हो रखी हैं, बहुत सारे लोगों ने इस पर बात कर रखी है। बाकी अगर देखा जाए तो वास्तविकता कोई नहीं जानता। इतने साल पहले, इतने साल पहले ये लोग शहरी हुआ करते थे, इनके जो घर थे वह ईंट के हुआ करते थे। और अभी आप देख रहे होंगे कि अभी हमारी जो सरकार है नरेंद्र मोदी जी की, वो घर घर ईंट के घर बनवा रहे हैं, अब जाकर बनवा रहे हैं, 2022 की हम बात करें। और इतने साल पहले ये लोग ईंट के घर में रह चुके हैं। आप सोच सकते हैं ये लोग कितने ज़्यादा एडवांस थे उस समय। देखिए sindhu sabhyata के घर किससे बनाए जाते थे? तब ईंट से बनाए जाते थे। आप देखेंगे पहले ईंट से बनाए जाते थे उस समय। नेक्स्ट है, हड़प्पावासी किस वस्तु के उत्पादन में सर्वप्रथम थे? कपास में, कपास में सर्वप्रथम थे। यहाँ पर सबसे ज़्यादा उत्पादन होता था कपास का। नेक्स्ट है, निम्नलिखित विद्वानों में से हड़प्पा सभ्यता का सर्वप्रथम खोजकर्ता कौन है? सबसे पहले खोज की है दयाराम साहनी, सहनी ने। किसने की है? दयाराम सहनी ने। काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन और कई बार एग्जाम में छप चुका है, याद रखिएगा। निम्नलिखित विद्वानों में से हड़प्पा सभ्यता का सर्वप्रथम खोजकर्ता कौन है? दयाराम सहनी है।
नेक्स्ट है, sindhu sabhyata का पतनगर बंदरगाह कौन सा है? बंदरगाह है लोथल। ये क्वेश्चन भी कई बार एग्जाम में आ चुका है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, पैमानों की खोज ने यह सिद्ध कर दिया है कि सिंधु घाटी के लोग माप और तोल से भी परिचित थे। यह खोज कहाँ पर हुई? इसकी खोज हुई है लोथल में। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हड़प्पाकालीन समाज किन वर्गों में विभक्त था? ये विद्वान भी थे, योद्धा, व्यापारी और श्रमिक, ये इसमें विभक्त थे। एक दूसरे से अलग कैसे थे? विद्वान अलग है, योद्धा अलग है, व्यापारी, श्रमिक अलग अलग है, इस तरह से एक दूसरे से अलग अलग थे। नेक्स्ट है, sindhu sabhyata का सर्वाधिक उपयुक्त नाम क्या है? इसका सर्वाधिक उपयुक्त नाम क्या है? हम इसको मेनली हड़प्पा सभ्यता के नाम से जानते हैं, सिंधु sindhu sabhyata को। नेक्स्ट है, निम्नलिखित में से कौन से लक्षण सिंधु sindhu sabhyata के लोगों का सही चित्रण करता है? देखिए, उनके विशाल महल और मंदिर हुआ करते थे क्या? नहीं होते थे। वे देवी और देवताओं की पूजा करते थे, ये बिल्कुल सही है। वे युद्ध में घोड़े द्वारा खींचे जाने वाले रथों का प्रयोग करते थे क्या? नहीं करते थे। आंसर क्या होगा? ऑप्शन बी वाला, केवल दूसरा, दूसरा ही सही है। नेक्स्ट है, हड़प्पा सभ्यता की खोज किस वर्ष में हुई थी? किस वर्ष में हुई थी? 1921 में। बहुत समय बाद जाकर इसकी खोज की गई है। नेक्स्ट है, हड़प्पा सभ्यता के बारे में कौन सी उक्ति सही है? कौन सी लाइन इसमें से सही है? कौन सी पंक्ति इसमें से सही है? तो वह है, उन्होंने पशुपति का सम्मान करना प्रारंभ कर दिया था। गाय उनके लिए तब तक पवित्र नहीं थी, उस समय वाले लोगों के लिए नहीं थी, हड़प्पा सभ्यता वालों के लिए नहीं थी। उन्होंने अश्वमेध की जानकारी थी क्या उनको? नहीं थी उस समय। उनकी संस्कृति सामान्य स्थिर नहीं थी, ये भी गलत है। सही होगा ऑप्शन सी वाला, उन्होंने पशुपति का सम्मान करना प्रारंभ कर दिया था। नेक्स्ट है, हड़प्पा के लोगों की सामाजिक पद्धति क्या थी? उचित समतावादी, उचित समतावादी इनकी पद्धति हुआ करती थी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सिंध का नखलिस्तान बाग हड़प्पा सभ्यता के किस पुरास्थल को कहा जाता है? किसे कहा जाता है? मोहनजोदड़ो को कहा जाता है, सिंध का नखलिस्तान। नेक्स्ट है, हड़प्पा सभ्यता के संपूर्ण क्षेत्र का आकार किस प्रकार का था? कैसा था यह शेप? कुछ इस प्रकार का। इसे क्या कहते हैं? त्रिभुजाकार कहते हैं। नेक्स्ट है, सूची वन को सूची टू के साथ आपको सुमेलित करना है। मैच द फॉलोइंग है। देखिए, जो हड़प्पा है यह कौन सी नदी पर है? रावी नदी पर। मोहनजोदड़ो है सिंधु नदी पर, लोथल है भोगवा नदी पर और कालीबंगा है घग्गर नदी पर। आई होप ये आप बड़ी ही आसानी से कर पाए होंगे। मैंने आपको मैप के माध्यम से बताया। नदी के ऊपर वैसे मैंने अलग से वीडियो बनाई है, कौन सी नदी कहाँ से बहती है और जितनी भी चीज़ें होती है ना ए टू जेड नदी से रिलेटेड सब मैं आपको पहले कवर करवा चुकी हूँ। प्लेलिस्ट बनी हुई अलग से भारत का भूगोल करके, वहाँ से आप देख सकते हैं। देखिए, जिस तरह से हमने मैच किया है आंसर तो सामने ही है, तो यहाँ पर आंसर होगा one two three four. I hope ये टॉपिक आपका क्लियर हो रहा होगा। अगर क्लियर हो रहा है तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करना, बेल नोटिफिकेशन आइकन पर ऑल प्रेस ज़रूर करना। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हड़प्पा सभ्यता के अंतर्गत हल से जोते गए खेत का साक्ष्य कहाँ से मिलता है? कहाँ से मिलता है? यह कालीबंगा से मिलता है। वैसे देखा जाए तो बहुत सारी चीज़ें मिली हैं, बहुत सारी चीज़ें मिली हैं, जैसे तांबे के हाथी दैमाबाद में मिले हैं, तांबे का रथ दैमाबाद में मिला है, चित्रित घड़ा जो मिला है वह लोथल में मिला है। इस तरह से बहुत सारी चीज़ें मिली हैं। नेक्स्ट है, सेंधव सभ्यता की ईंटों का अलंकरण किस स्थान से मिला है? जैसे जैसे क्वेश्चन आएंगे वैसे वैसे आपके और डाउट्स क्लियर होते जाएंगे। सेंधव सभ्यता, इसी को सिंधु सभ्यता कहते हैं। यहाँ पर देखिए थोड़ा सा नाम अलग से दे रखा है, वही एक ही बात है। इसमें ईंटों का अलंकरण किस स्थान से मिला है? कालीबंगा से मिला है। कहाँ से मिला है? कालीबंगा से। नेक्स्ट है, मोहनजोदड़ो कहाँ स्थित है? अब बताइए कहाँ पर स्थित है? आप इसका आंसर दे सकते हैं, क्वेश्चन एग्जाम में आ चुका है। आंसर होगा ऑप्शन बी वाला, सिंध पर स्थित है, सिंध, सिंध में स्थित है। और कौन सी नदी सही, मतलब कौन सी नदी पर बसा हुआ है? नदी पूछा जाए तो सिंधु नदी। नेक्स्ट है, सिंधु सभ्यता में व्रत स्नानाघर कहाँ पाया गया है? कहाँ पर पाया गया है? मोहनजोदड़ो में पाया गया है। याद रखिएगा, इंपॉर्टेंट है। सिंधु सभ्यता में व्रत स्नानाघर कहाँ पाया गया है? मोहनजोदड़ो में। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ेंगे। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, सिंधु सभ्यता के मुद्रा में किस देवता के समतुल्य चित्रांकन मिलता है? किसके जैसा मिलता है? वहाँ की जो मुद्राएं ये यूज़ करते थे वहाँ पर आद्य शिव के जैसे चित्रांकन मिलता है, आद्य शिव जैसा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिएगा, निम्नलिखित में से कौन सा हड़प्पाकालीन स्थल गुजरात में था? गुजरात में कौन सा था? एक एक को कवर कर लेते हैं तो डाउट क्लियर हो जाएंगे। कालीबंगा कहाँ पर है? याद रखिएगा राजस्थान में है, घग्गर नदी पर था। रोपड़, रोपड़ कहाँ है? रोपड़ अगर पूछा जाए तो यह पंजाब में था, जो सतलज नदी पर, ठीक है। बड़ा, बनावली, बनावली कहाँ पर था? याद रखिएगा यह हरियाणा में है, जो सरस्वती नदी पर बसा हुआ था। कहाँ पर? हरियाणा में। अब लोथल बचा है यहाँ पर, तो लोथल कहाँ पर था? यह गुजरात में था। गुजरात के अहमदाबाद काठियावाड़ में कौन सी नदी पर बसा हुआ था? भोगवा नदी पर बसा हुआ था, ठीक है। जितने भी पॉइंट्स मैं आपको बता रही हूँ सारे बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है और इन्हीं में से क्वेश्चंस एग्जाम में आते हैं। नेक्स्ट है, मोहनजोदड़ो का स्थानीय नाम क्या है? स्थानीय नाम क्या है? मृतकों का टीला। क्या नाम है? मृतकों का टीला। मोहनजोदड़ो का स्थानीय नाम क्या था? मृतकों का टीला। नेक्स्ट है, हड़प्पा सभ्यता का प्र-, प्रचलित नाम क्या है? इसका प्रचलित नाम क्या है? सिंधु घाटी की सभ्यता। नेक्स्ट है, सेंधव स्थलों के उत्खनन से प्राप्त मोहरों पर निम्नलिखित में से किस पशु का सर्वाधिक उत्कीर्णन हुआ है? यहाँ पर जो भी मोहरें वगैरह मिली हैं वहाँ पर सबसे ज़्यादा किस पशु की वहाँ पर चित्र आपको देखने के लिए मिला है?
सबसे ज़्यादा मिला है बैल का, याद रखिएगा बैल का मिला है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सिंधु घाटी सभ्यता जानी जाती है। सिंधु घाटी सभ्यता जानी जाती है अपने नगर नियोजन के लिए, अपने नगर नियोजन के लिए जानी जाती है। नेक्स्ट है, sindhu sabhyata का कौन सा स्थान भारत में स्थित है? भारत में कौन सा स्थित है इसमें से? Hadappa है क्या? Hadappa नहीं है, ये पंजाब मांटगोमरी में जो अभी पाकिस्तान में है। मोहनजोदड़ो है क्या? नहीं। सिंध लरकाना जो पाकिस्तान में है। लोथल है क्या? जी हाँ, लोथल। लोथल कहाँ पर है? गुजरात में, ठीक है। और किस नदी पर बसा हुआ है? एक और बार रिवीजन कर लीजिएगा। भोगवा नदी पर बसा है, अहमदाबाद काठियावाड़ा में। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। भारत में खोजा गया सबसे पहला पुराना शहर कौन सा है? भारत में खोजा गया सबसे पहला पुराना शहर है, करेक्ट आंसर क्या होगा इसमें से? ऑप्शन ए वाला, Hadappa, Hadappa है, है ना। नेक्स्ट है, भारत में चांदी की उपलब्धता के प्राचीनतम साक्ष्य मिलते हैं, मिलते हैं हड़प्पा संस्कृति में, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, sindhu sabhyata के बारे में कौन सा कथन असत्य है, कौन सा झूठा है? देखिए, नगरों में नालियां थी क्या? जी हाँ थी वहाँ तो। व्यापार और वाणिज्य उन्नत दशा में था क्या? हाँ, ये लोग व्यापार करते थे। मातृ देवी की उपासना की जाती थी। देखिए ध्यान दीजिएगा, ये लोग मातृ देवी की उपासना करते थे। लोग लोहे से परिचित थे क्या? नहीं, नहीं थे परिचित। बाकी ये तीनों पॉइंट इंपॉर्टेंट है, याद रखिएगा। ये बिल्कुल सत्य है sindhu sabhyata के बारे में। असत्य यह है कि ये लोहे से परिचित थे क्या? नहीं, लोहे को तो ये जानते नहीं थे। नेक्स्ट है मैच द फॉलोइंग, है ना, आपको मैच करके बताना है, काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट। अब आप इसका आंसर दे सकते हैं। उत्तरी सीमा, उत्तर, उत्तर में देखा जाए तो sindhu sabhyata कहाँ तक फैली हुई थी? मांडा, मैप में बताया आपको मैंने। दक्षिण की बात करें तो हम महाराष्ट्र में है देमाबाद, वहाँ तक फैला हुआ था। पूर्व की ओर उत्तर प्रदेश की तरफ फैला हुआ था, इधर पूर्व की तरफ फैला हुआ था ना, ऊपर देखिए मांडा तक फैला था, नीचे देमाबाद, यहाँ पर पूर्व की ओर उत्तर प्रदेश के आलमगीरपुर में, और यहाँ पर पश्चिम की तरफ, पश्चिमी सीमा कहाँ तक फैली हुई थी? सुतका, गेंडोर, बलूचिस्तान तक, ठीक है। ये चारों पॉइंट आप याद रखिएगा, काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। मैप के माध्यम से अगर आपने ध्यान से कर लिया है तो आपको समझना बहुत ही आसान होगा। देखिए जिस तरह से मैच किया है, आंसर इसका होगा यहाँ पर ऑप्शन ए वाला, वन टू थ्री फोर सामने ही दे रखा है। नेक्स्ट है, मांडा किस नदी के किनारे स्थित है? बताइए किस नदी के किनारे स्थित है? चेनाब नदी के किनारे स्थित है। कौन सी नदी के किनारे? याद रखिएगा चेनाब नदी के किनारे स्थित है। कहाँ पर है? जम्मू साइड है। नेक्स्ट है, हड़प्पाकालीन स्थल रोपड़ पंजाब किस नदी के किनारे बसा हुआ है?
यह बसा हुआ है सतलज नदी पर। Hadappa कालीन स्थल जो रोपड़ है यह एक्चुअली पंजाब में है। मैंने आपको बताया था रोपड़ कहाँ पर है, पंजाब में है, जो अभी भारत में आता है, भारत में ही आता है ये वाला हिस्सा। और कौन सी नदी पर है? सतलज नदी पर बसा है। सतलज नदी सिंधु नदी की सहायक नदी है। नेक्स्ट है Hadappa में एक उन्नत जल प्रबंध, प्रबंध प्रणाली का पता चलता है। कहाँ से पता चलता है? धोलावीरा से पता चलता है। ठीक है, धोलावीरा कहाँ पर है? गुजरात के कच्छ के रण में है, जो भारत में आता है और लूनी नदी पर बसा हुआ है। नेक्स्ट है Hadappa के मिट्टी के बर्तनों पर सामान्यतः किस रंग का उपयोग होता था? जो मिट्टी मिट्टी के बर्तन यूज करते थे वहां पर ज़्यादातर लाल रंग देखने के लिए मिलता है। नेक्स्ट है sindhu sabhyata निम्नलिखित में से किस युग से युग में पड़ता है, किस युग में आता है? यह आद्य ऐतिहासिक काल में आता है। याद रखिएगा, आद्य ऐतिहासिक काल में यह आता है। कांस्य युग था, कांस्य युग, लोह युग नहीं था, कांस्य युग था। नेक्स्ट है सिंधु घाटी सभ्यता की विकसित अवस्था में निम्नलिखित में से किस स्थल से घरों में कुएं कुओं के अवशेष मिले हैं? कुएं कहाँ पर मिले? इसके अवशेष मिले हैं मोहनजोदड़ो में। ये लोग कुआं खोदते थे, थे पानी के लिए, ठीक है, पानी नहीं मिलता था, आसपास दूर होता था, तो कुएं का भी यहाँ पर यूज़ किया है इन्होंने। नेक्स्ट है सिंधु घाटी सभ्यता की खोज निकालने में जिन दो भारतीयों का नाम जुड़ा है वे कौन कौन से हैं? याद रखिएगा दयाराम साहनी और राखल दास बनर्जी। दयाराम साहनी और राखल दास बनर्जी। यहाँ पर और भी हम इंपॉर्टेंट पॉइंट आपको कवर करवा देते हैं। देखिए जो दयाराम साहनी, इन्होंने 1921 में 1921 में Hadappa Hadappa जो स्थल है इसकी खोज की थी, और जो मोहनजोदड़ो है इसकी खोज की थी राखल दास बनर्जी ने। कब? 1922 में। ये पॉइंट दोनों आप याद रखिएगा, काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट पॉइंट है। नेक्स्ट है रंगपुर, जहां Hadappa की समकालीन सभ्यता थी। रंगपुर बताया था मैंने अभी आपको, यह काठियावाड़ अहमदाबाद में आता है, भारत में। कौन सी नदी पर बसा है? मादर नदी पर बसा हुआ है, ठीक है, मादर नदी पर बसा हुआ है। और कहाँ पर है? यहाँ पर अगर आप देखिए तो आंसर यहाँ पर होगा सौराष्ट्र। अगर गुजरात भी देते तो बिल्कुल सही होता, सौराष्ट्र भी सही है। नेक्स्ट है Hadappa एवं मोहनजोदड़ो की पुरातत्विक खुदाई के प्रभारी थे। कौन थे इसके प्रभारी? इसके प्रभारी थे सन सर जॉन मार्शल। याद रखिएगा सर जॉन मार्शल इसके प्रभारी थे। नेक्स्ट क्वेश्चन है निम्न में से किस पशु की आकृति जो मुहर पर मिली है जिससे ज्ञात होता है कि सिंधु घाटी एवं मेसोपोटामिया की सभ्यता के मध्य व्यापारिक संबंध रहे थे? वह बैल मिला है। मतलब कि जब भी इन्होंने व्यापार किया होगा एक दूसरे के बीच में तो एक दूसरे के पास इस आकृति की मुहर मिली है, जिससे पता चलता है कि दोनों के बीच में व्यापारिक संबंध रहे होंगे। मैसे मेसोपोटामिया और sindhu sabhyata के बीच में व्यापारिक संबंध भी रहे थे।
बैल की आकृति के यहाँ पर इन्होंने सिक्के सिक्के चलाए थे, मुहर चलाई थी। नेक्स्ट है, सिंधु घाटी के लोग विश्वास करते थे। ये किसमें विश्वास करते थे? मात्र शक्ति में विश्वास करते थे। आत्मा और ब्रह्मा में नहीं, कर्मकांड में नहीं, यज्ञ में नहीं करते थे, मात्र शक्ति में ये लोग विश्वास करते थे। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सा सिंधु स्थल समुद्र तट पर स्थित नहीं है? समुद्र के तट पर कौन सा स्थित नहीं है? सूरकोटदा। सूरकोटदा कहाँ पर है बताइए? यह कच्छ में है। यहाँ पर आप देखेंगे इधर है, कच्छ में है, गुजरात के कच्छ में है, भारत में साबरमती एवं भोगवा, तो ये भी तट पर आता है। लोथल जो है, लोथल यहाँ पर आपको मैंने बताया था, लोथल जो है ये भी तट पर बसा हुआ है। अहमदाबाद काठियावाड़ में भारत देश के भोगवा नदी पर है, जो तट पर आता है। बालाकोट जो है ये यहाँ पर है, ये भी तट पर बसा हुआ है, समुद्र तट पर बसा है। लेकिन जो कोट दीजी है, जो कोट दीजी है ये यहाँ पर है, जो तट पर नहीं है ये किसी नदी पर बसा हुआ है। ठीक है, आप देखेंगे यहाँ पर कोट दीजी, कोट दीजी ये किसी तट पर नहीं है, यही आपसे पूछा है सवाल। देखिए इस तरह के क्वेश्चंस भी आते हैं, तो बहुत सारी चीज़ें आपको पहले से ही डिटेल में पता होना चाहिए। कोट दीजी जो है पाकिस्तान में आते हैं, अभी सिंध वहाँ पर है और सिंधु नदी पर बसा हुआ है। नेक्स्ट है, निम्नलिखित में से कौन मोहनजोदड़ो की सबसे बड़ी इमारत मानी जाती है? सबसे बड़ी इमारत किसे माना जाता है? विशाल स्नानाघर को माना जाता है। मोहनजोदड़ो की सबसे बड़ी इमारत है विशाल स्नानाघर। नेक्स्ट है, हड़प्पाकालीन लोगों ने नगरों में घरों के विन्यास के लिए कौन सी पद्धति अपनाई थी? ये कौन सी पद्धति अपना रहे थे? यह ग्रिड पद्धति में थे। ठीक है, याद रखिएगा, इसको आप याद रख लीजिए। नेक्स्ट है, सूची एक सूची दो के साथ आपको सुमेलित करना है। वैसे ही है मैच द फॉलोइंग टाइप. ठीक है, ये प्राचीन स्थल है और यहाँ पर कुछ मिले हुए अवशेष हैं, तो कौन सी चीज़ें कहाँ पर मिली हैं? देखिए लोथल में मिला है गोदीवाड़ा डॉकयार्ड वहाँ से मिला है, याद रखिएगा। कालीबंगन में क्या मिला है? जूता हुआ खेत मिला है। धोलावीरा में क्या मिला है? याद रखिएगा, हड़प्पाई लिपि से, हड़प्पाई लिपि के बड़े आकार के दश चिन्हों वाला एक शिलालेख वहां से मिला है। बनवाली में क्या मिला है? पक्की मिट्टी की बनी हुई हल्की प्रति प्रतिकृति मिली है। ये चारों पॉइंट आपको याद रखने हैं, काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। ये क्वेश्चन आ चुका है एग्जाम में पहले भी, 2002 का क्वेश्चन है। लोथल में क्या मिला है? गोदीवाड़ा मिला है। कालीबंगन में जूता हुआ खेत मिला है। धोलावीरा में हड़प्पी लिपि में बड़े आकार के दस चिन्हों वाला एक शिलालेख मिला है। बनवाली में पक्की मिट्टी की बनी हुई हल की प्रतिकृति मिली है। जिस तरह से हम मैच करेंगे हमारा आंसर होना चाहिए टू, ए का है टू, फिर वन, फिर आप देखेंगे फोर और three, two one four three, हमारा आंसर होगा two one four three, option B.
नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। निम्नलिखित निम्नलिखित पशुओं में से किस एक का हड़प्पा सभ्यता में पाई मोहरों और टेराकोटा कलाकृतियों में निरूपण अलंकन नहीं हुआ है? देखिए शेर उसमें नहीं था, हाथी है, गेंडा है, बाघ है, इनके वहाँ पर चित्र देखने के लिए मिले हैं। जो भी मोहर वगैरह यूज़ करते थे या फिर कलाकृ कलाकृतियाँ करते थे उसमें ये सब होते थे, शेर नहीं हुआ करते थे। नेक्स्ट है, हड़प्पावासी किस धातु से परिचित नहीं थे? बताइए किससे परिचित नहीं थे? लोहे से परिचित नहीं थे, टीन एवं सीसा से परिचित थे, तांबा एवं कांसा से थे, सोना एवं चांदी से ये परिचित हुआ करते थे, लेकिन लोहे से परिचित नहीं थे। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से किस स्थल से युगल शवाधान द्विसव संस्कार का प्रमाणन मिलता है? मतलब दो को एक साथ वहां पर गाड़ दिया गया या फिर किसी प्रिय वस्तु को उसके साथ गाड़ दिया गया है, इस तरह से ये चीज़ें मिलती हैं लोथल में। कहाँ पर देखने के लिए मिला है? लोथल में। एक के साथ दो भी वहां पर गाड़े हुए थे। नेक्स्ट है, कपास का उत्पादन सर्वप्रथम सिंधु क्षेत्र में हुआ, जिसे ग्रीक या यूनान के लोग किस नाम से पुकारते थे? वहां के लोग इसे क्या कहते थे? सिंडन कहते थे। क्या कहते थे? सिंडन। कपास का जो उत्पादन हुआ है सबसे पहले सिंधु क्षेत्र में हुआ है और ग्रीक यूनान के लोग इसको सिंडन के नाम से जानते थे। नेक्स्ट है, हड़प्पा के काल का तांबे का रथ किस स्थान से मिला है? तांबे का रथ कहाँ से मिला है? देमाबाद से मिला है। कहाँ से मिला है? देमाबाद। कहाँ पर है यह? महाराष्ट्र के अहमदनगर में है, जो भारत देश में आता है और परवारा नदी पर बसा है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। हड़प्पावासी किन किन धातुओं का आयात करते थे? ये चांदी, टीन, सोना, इसका यह आयात क्या करते थे? आंसर होगा ऑप्शन ए वाला, वन टू थ्री, इन सभी का ये आयात करते थे। नेक्स्ट है, हड़प्पावासी लाजवर्त का आयात कहाँ से करते थे? भवन निर्माण के सामग्री का ये आयात कहाँ से करते थे? कहाँ से लेते थे ये लोग? ये हिंदू कुश क्षेत्र के बदखशा से लेते थे। हिंदू कुश क्षेत्र के बदखशा से ये चीज़ें आयात किया करते थे घर बनाने के लिए, भवन का निर्माण करने के लिए। नेक्स्ट है, कौन कौन से नगर सिंधु सभ्यता के बंदरगाह नगर थे? बंदरगाह नगर कौन कौन से थे? तो देखिए लोथल तो भी हमने पढ़ा था, जो इंपॉर्टेंट है याद रखिएगा। लोथल एवं सुत का गेंडर भी था, अलाह दिनों एवं बालाकोट भी रहा है, कुंतासी भी रहा है। तो आंसर होगा इनमें से सभी, ये सभी इसके बंदरगाह थे, सिंधु सभ्यता के बंदरगाह। नेक्स्ट है, मोहनजोदड़ो से प्राप्त पशुपति शिव आद्य शिव मुहर में किन किन जानवरों का अंकलन हुआ है?
क्या होगा इसका आंसर? इसका आंसर होगा, देखिए, व्याघ्र एवं हाथी का भी इसमें मिला है, गेंडा एवं भैंसा का भी मिला है, हिरण, इन सबके भी उसमें चित्र थे। इनमें से सभी आंसर होगा ऑप्शन डी वाला। कुछ चीज़ें आप ज़रूर याद रखिएगा। नेक्स्ट है, किस हड़प्पाकालीन स्थल से नृत्य मुद्रा वाली स्त्री की कांस्य मूर्ति प्राप्त हुई? नृत्य मुद्रा वाली स्त्री की कांस्य मूर्ति कहाँ से मिली है? कहाँ से मिली है? यह मोहनजोदड़ो से मिली है। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, मोहनजोदड़ो से यह मिली है। नेक्स्ट है, किस हड़प्पाकालीन स्थल से पुजारी की प्रस्तर मूर्ति प्राप्त हुई है? कहाँ से मिली है? मोहनजोदड़ो से मिली है। नेक्स्ट है, किस सिंधुकालीन स्थल से एक ईंट पर बिल्ली का पीछा करते हुए कुत्ते के पंजों के निशान मिले हैं? यह मिला है चहुंदड़ों से। नेक्स्ट है, किस हड़प्पाकालीन स्थल से प्राप्त जार पर चोंच में मछली दबाए चिड़िया एवं एक पेड़ के नीचे खड़ी लोमड़ी का चित्रांकन मिलता है, जो पंचतंत्र में लोमड़ी की कहानी जैसा दिखता है? यह कहाँ से मिला है? इस तरह का जो चित्र मिला है यह कहाँ से प्राप्त हुआ है? यह मिला है लोथल से। कहाँ से मिला है? लोथल से। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिएगा। आप देख सकते हैं यहाँ पर जो एक ये वर्ड लिखा हुआ है ये कितना ज़्यादा टिपिकल है, आप एकदम से पढ़ेंगे तो समझ में नहीं आएगा। इसका वर्ड, इसका वैसे मीनिंग यह है कि स्वतंत्रता के बाद, है ना, स्वतंत्रता के बाद इसका मीनिंग है। जो ऐसे वर्ड्स आते हैं जिसे पढ़ना थोड़ा मुश्किल होता है या फिर जिसका मीनिंग आप नहीं समझ पाते हैं, तो आपसे रिक्वेस्ट है पहले आप इसका मीनिंग सर्च करें, उसका जो आसान सा मीनिंग है उसको आप सर्च करें, उसको याद करें, उसके बाद आप किसी भी आंसर को याद करें या फिर किसी भी क्वेश्चन का आंसर ढूंढने की कोशिश करें। इसका मीनिंग यही हुआ, स्वतंत्रता के बाद, स्वतंत्रता के बाद भारत में सबसे अधिक संख्या में Hadappa युगीन स्थलों की खोज किस प्रांत में हुई है? गुजरात प्रांत में हुई है। कहाँ से हुई है? गुजरात के, जो गुजरात वाला जो क्षेत्र है वहाँ पर सबसे ज़्यादा इसके स्थल मिले हैं Hadappa के। जो मेन थे उसको तो मैंने कवर करवा दिए, जैसे धोलावीरा, यह कहाँ पर है? कच्छ का रण गुजरात में है। देसलपुर यह कच्छ गुजरात में है। उसके बाद और भी बहुत सारे मैंने कवर करवाए थे, जैसे लोथल, लोथल हो गया, यह भी अहमदाबाद काठियावाड़ में आता है। रंगपुर भी हो गया, है ना। जितने इंपॉर्टेंट थे वो तो हमने कवर कर लिए। और भी अगर आपको डाउट है तो आप मैप में देखिएगा। नेक्स्ट है, निम्नलिखित में से कौन सी फसल Hadappa कालीन लोगों का मुख्य मुख्य खाने की चीज़ नहीं थी? मुख्य रूप से ये लोग इसे नहीं खाते थे, इसका मीनिंग यही हुआ। कौन सी चीज़ें नहीं खाते थे, यूज़ नहीं करते थे मुख्य रूप से? चावल, चावल ज़्यादातर ये लोग यूज़ नहीं करते थे, खाते नहीं थे इसको। जौ, दालें, गेहूँ मुख्य रूप से ये इसी को ही खाते थे। चावल बहुत ही कम मौक़ों पर या फिर कहीं कहीं जगह पर तो इसके साक्ष्य मिले ही नहीं हैं।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, कथन दे रखा है और उसका कारण है यह, Hadappa तथा मोहनजोदड़ो अब विलुप्त हो चुके हैं। ठीक है, विलुप्त हो चुके हैं, वे उत्खनन के दौरान प्रकट हुए थे। जी हाँ, यह इसका कारण बिल्कुल सही है। आंसर यहाँ पर होगा ऑप्शन ए वाला, ए और आर। ए और आर दोनों सही है तथा आर ए का सही स्पष्टीकरण करता है। Hadappa तथा मोहनजोदड़ो कितने साल पहले की बात है? 2500 ईसा पूर्व की बात है। ये तब ये चीज़ें हुआ करती थी, तब इन्होंने ईंट के घर बना लिए थे, ये लोग व्यापार करते थे। ठीक है, ये चीज़ें बहुत पहले हुई थी, लेकिन ये कैसे विलुप्त हुए किसी को कुछ नहीं पता। उत्खनन किया गया, मतलब ज़मीनें जब खोदी गई तो वहाँ पर इनके साक्ष्य वगैरह मिले। एक प्रोसेस थी सी फोर्टीन वाली, उसके, उस प्रोसेस से पता चला कि ये चीज़ें बहुत ज़्यादा पुरानी हैं। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखिएगा, सूची वन को सूची दो के साथ आपको सुमेलित करना है। सूची वन में यहाँ पर Hadappa स्थल है और सूची दो में यहाँ पर किस राज्य में अभी यह आता है ये दे रखा है। जो मांडा है ये कहाँ पर आता है बताइए, गेस कीजिए, जम्मू कश्मीर है ना। दायमाबाद ये कहाँ पर है? महाराष्ट्र में। कालीबंगा कहाँ पर है? राजस्थान। और राखीगढ़ी है हरियाणा। बहुत बार मैं ये रिपीट कर चुकी हूँ और सबसे बड़ी बात मैप के माध्यम से बता चुकी हूँ, तो आपको ये समझना बहुत ही आसान हो जाएगा। प्रैक्टिस करने के लिए आपको पीडीएफ में मैप दे दिया जाएगा, आप प्रैक्टिस कीजिएगा, आप रिवीजन कीजिएगा और इस टॉपिक को बहुत ही अच्छा क्लियर कर लीजिएगा। जिस तरह से मैच किया ना, हमारा आंसर होगा ऑप्शन सी वाला, three four one two. Next देखिएगा, हड़प्पाकालीन स्थलों में अभी तक किस धातु की प्राप्ति नहीं हुई है? क्या नहीं मिला है? लोहा वहाँ पर नहीं मिला है, मतलब ये लोग लोहे को पहचानते ही नहीं थे। तांबा मिल गया, स्वर्ण मिल गया, चांदी मिल गई, लेकिन लोहा नहीं मिला। नेक्स्ट है, किस पशु के अवशेष सिंधु घाटी सभ्यता में प्राप्त नहीं हुए हैं? शेर के अवशेष नहीं मिले, घोड़े मिल गए हैं, दफनाए हुए घोड़े मिल गए, गाय मिल गए, हाथी मिल गए, इनके वहाँ पर अवशेष मिले, लेकिन शेर नहीं मिले। नेक्स्ट देखिएगा, चौहदड़ों के उत्खनन का निर्देशन किया था, किसने किया था इसका निर्देशन? याद रखिएगा, जे एच मेके ने किया था, जे एच मेके ने किया था। नेक्स्ट है, निम्नलिखित में से कौन सा एक Hadappa स्थल नहीं है? इसमें से कौन सा Hadappa स्थल नहीं है? चौहदड़ो तो है, ठीक है, कोट दीजी है, देसलपुर है, सोहगोरा कोई भी आ, किसी भी तरह का Hadappa स्थल नहीं है। ये क्वेश्चन आ चुका है, 2019 का सवाल है। देखिए अभी तक जितने भी क्वेश्चंस आए थे और जितना भी इम्पोर्टेंट ये टॉपिक था वो मैंने आपको बहुत ही अच्छी तरह से क्लियर करवा दिया। आज की वीडियो में इतना ही, सारी चीज़ें आपको रिवीजन करने के लिए मिल जाएंगी पीडीएफ में। अब यहाँ पर ध्यान से देख सकते हैं, चाहो तो एक और बार मैं आपका रिवीजन करवा दूँ लास्ट में। अब यहाँ पर देखेंगे मांडा यह कहाँ पर है? जम्मू कश्मीर में है, ठीक है। यहाँ पर है सिंधु नदी, यहाँ पर इसकी है बहुत सारी सहायक नदी, झेलम, चेनाब, रावी, सतलज, ये इसी नदी के आसपास बसा हुआ था। यहाँ से पूर्व और यहाँ से दक्षिण तक फैलता चला गया। इस तरफ नहीं मिला है, ठीक है, इस तरफ कुछ भी नहीं मिला है। यहाँ पर ज़रूर मिला है, इस तरफ मिला है सूत का गेंडो और यहाँ पर मिला है। ये किधर आता है? बलूचिस्तान में है, ठीक है, जो पाकिस्तान में है अभी, और दाशक नदी पर बसा हुआ था। इधर तो अभी कुछ मिला नहीं है।
खुदाई वगैरह में जिस तरह से शेप बनता है, ये कुछ ऐसा शेप बनाता है। ये कहाँ तक जाता है, इधर नीचे की तरफ महाराष्ट्र में भी जा रहा है, तो ये ऐसा शेप बनाता है। इस शेप को हम क्या कहते हैं, त्रिभुजाकार कहते हैं। नदी के आसपास ही बसा हुआ है या फिर यहाँ पर तट पे बसा हुआ है। ये कैसे विलुप्त हुए, कहाँ गए, कोई नहीं जानता। बहुत सारी तरह तरह की बातें हैं। जैसे देखिए, महाभयंकर बाढ़ की परिकल्पना, इस तरह से एक बात कही थी। किसने कही थी यह? जॉन मार्कल मेके ने कहा था कि ऐसा कुछ हुआ होगा, भयंकर बाढ़ आ गई होगी या फिर सिंधु नदी का मार्ग परिवर्तन हो गया होगा। जो सिंधु नदी है इसने अपना रास्ता बदल दिया होगा, शायद इस वजह से ये लोग यहाँ से चले गए या फिर ख़त्म हो गए, पानी नहीं मिला होगा तो। उसके बाद कहते हैं कि यहाँ पर शुष्क हो गया होगा, मतलब यहाँ पर पानी ख़त्म हो गया होगा, घग्गर नदी सूख गई होगी, ऐसा कुछ हुआ होगा तो ये लोग यहाँ से ख़त्म हो गए। या फिर बर्बर आक्रमण कर दिया होगा इनके ऊपर किसी ने। यहाँ पर ये आराम से रह रहे होंगे क्योंकि ये बहुत ज़्यादा फले फूले लोग थे। यहाँ पर पानी की वजह से बहुत ही ज़्यादा ये एडवांस हो रहे थे, तो क्या पता आसपास के लोगों ने यहाँ पर इनके ऊपर आक्रमण कर दिया तो ये लोग ख़त्म हो गए। या फिर कुछ जैसे अभी जो बीमारी आई थी कोरोना टाइप, इस तरह की क्या पता कोई महामारी वगैरह आ गई होगी तो ये लोग ख़त्म हो गए होंगे। इस तरह की बहुत सारी बातें होती हैं। यहाँ पर किसी तरह की कोई प्राकृतिक आपदा आई होगी या फिर आर्यों ने भी आक्रमण किया होगा। एक तरह की ये भी बात होती है कि आर्यों ने इन पर आक्रमण किया था क्या, ऐसा कौन किसने कहा था? ये गार्डन ने कहा था, गार्डन चाइल्ड एवं हीलर ने कहा था कि आर्यों का यहाँ पर शायद आक्रमण हुआ था। बहुत तरह की मान्यता है, बहुत तरह की बातें हैं। हम I hope आज का जो हमारा टॉपिक है सिंधु या हड़प्पा सभ्यता पूरी तरह से आपको समझ में आया होगा। ए टू जेड जितने भी पॉइंट्स होते हैं, जितने भी इंपॉर्टेंट बातें हैं, सब कुछ आपको समझ में आई होगी। आज की वीडियो में इतना ही। वीडियो अगर आपको पसंद आई है, चैनल पसंद आया है, एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से हेल्पफुल लगा है, चैनल को अभी सब्सक्राइब करें, बेल नोटिफिकेशन आइकन पे ऑल प्रेस ज़रूर कर दें और कमेंट करके ज़रूर बताइए कि आज की वीडियो आपको कैसी लगी और अब आप नेक्स्ट वीडियो किस पर चाहते हैं। Thank you.